Hello and welcome back दोस्तों, मैं JUGAL ARYA आप सभी का एक बार और अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आज का विषय मैं लेकर आया हूं आपका प्रश्न बैंक, जो कि आपकी बोर्ड एग्जाम के लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक चल रहा है, जिसमें अभ्यास हेतु हम कक्षा दसवीं के विषय ganit ka prasn bank को कवर करने वाले हैं। हम चैप्टर वाइज इन प्रश्न बैंक को कवर करेंगे, जो कि दो वर्ष 2021 और 22 के हैं कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आज हम आपको इस वीडियो में के माध्यम से ये बताने वाले हैं कि हम आज कक्षा दसवीं के अध्याय एक का पूरा का पूरा संपूर्ण सॉल्यूशन इस वीडियो में प्रोवाइड करने वाले हैं। ब्लूप्रिंट है, जो कि ब्लूप्रिंट मैंने अपने माध्यम से समझा दिया है और उस ब्लूप्रिंट का मैं इसकी डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक भी दे दूंगा और प्लेलिस्ट में आप उसको जाकर भी और या हमारे पूरे वीडियो में देख सकते हैं। कितने कौन-कौन से प्रश्न हटाए हैं और कौन-कौन से प्रश्न आने वाले हैं वो भी हमने उसमें बता दिया गया है, और गणित में कितने पेज पर कौन से प्रश्न हटाए वो भी उस वीडियो में पूरा का पूरा संपूर्ण हमने, अ, वीडियो में बताया गया है। अब हम अध्याय एक को समझते हैं। अध्याय एक का नाम है हमारा वास्तविक संख्या। वास्तविक संख्या में से कितने अंक के आने वाले हैं, अंकवार प्रश्नों का विभाजन, एक अंक के मतलब तीन तो ऑब्जेक्टिव आने वाले हैं आपके, और दो अंक का एक प्रश्न आने वाला है, बाकी तीन अंक और चार अंक का कोई प्रश्न इसमें से नहीं आएगा। कुल मिला के इसमें से टोटल पाँच अंक आने वाले हैं और वो पाँच अंक के प्रश्न मैं आपको क्लियर कर दूंगा। तो हम देखते हैं पहले वाले ऑब्जेक्टिव को। इसमें से तीन अंक के विकल्प आने वाले हैं, उसमें से पहला वाला विकल्प है छियानवे और चार सौ चार का एच सी एफ ज्ञात कीजिए। तो छियानवे और चार सौ चार का एच सी एफ, इसका ऑप्शन नंबर बी सही रहेगा। चार आंसर अब कैसे रहेगा ये सही मैं आपको बता देता हूँ। छियानवे को यदि मैं काटता हूँ तो इसको हम सीधी सीधी विधि से गुणनखंड विधि से देखते हैं। दो से काटता हूँ तो ये कितनी बार कटेगा, दो चूको आठ आपका हो जाएगा और बचा आप दो अठे सोलह, अड़तालीस बार। और ये आपका दो से कितनी बार कट जाएगा, चौबीस बार। और ये आपका दो से कितनी बार, बारह बार। और ये आपका दो से छः बार, दो से तीन बार और ये तीन से आपका कट जाएगा। मतलब कि यहाँ पर two into two into two यानी कि दो का गुणा पाँच बार और एक तीन। और यहाँ पर हम देखते हैं आपका चार सौ चार का, तो चार सौ चार को हम काट कर आपको बता देते हैं। चार सौ चार दो सौ दो बार कटेगा, फिर यहाँ आपसे दो बार कटेगा, दो एक कम दो, और ये एक सौ एक, एक सौ एक से कटेगा। यहाँ पर आपको दो उभयनिष्ठ फैक्टर मिल रहे हैं, दो इंटू दो, तो इसका ऑप्शन नंबर आपका कितना रहेगा, चार वाला ऑप्शन सही रहेगा। इसी प्रकार बारह और पंद्रह का एच सी एफ ज्ञात करना है, तो बारह और पंद्रह को भी हम निकाल सकते हैं। तो बारह और पंद्रह का अलग अलग, तो पहले हम दो से इसको डिवाइड करते हैं, तो दो से कितनी बार कटता है ये छः बार, फिर इसको दो से डिवाइड करते हैं ये तीन बार, फिर तीन से इसको डिवाइड करते हैं। इसी प्रकार इसको तीन से डिवाइड करते हैं पाँच बार और इसको पाँच से, यानी यहाँ पर केवल एक फैक्टर कॉमन मिल रहा है तीन, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर आपका ए वाला रहेगा, जो कि आंसर रहेगा इसका तीन। अब दूसरा वाला देखते हैं, दो संख्याओं का गुणनफल बत्तीस तथा उनका एलसीएम आठ है, तो इनका एचसीएफ ज्ञात कीजिए। तो हम देखते हैं इसका फार्मूला होता है पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या या ए इंटू बी बी, यानी फर्स्ट इंटू सेकेंड, ये दो संख्याओं का गुणनफल और एलसीएम इंटू एचसीएफ, तो एलसीएम इंटू एचसीएफ हो जाएगा आपका। अब हम देखते हैं दो संख्याओं का यहाँ पर गुणनफल आपका बत्तीस दिया हुआ है, तो बत्तीस यहाँ पर मैंने लिख दिया। फिर इसके बाद एलसीएम कितना दिया है इसका आठ दिया है, तो एचसीएफ इसका ज्ञात करना है। तो ये जो आठ आपका कहाँ चला जाएगा इसके बटे में, तो आठ चूकू कितनी बार आ जाएगा ये चार बार, तो इसका जो चार वाला ऑप्शन है यानी कि ए वाला ऑप्शन इसका सही रहेगा। चौथे वाले को देखते हैं, चार और सात का महत्तम समापवर्तक ज्ञात कीजिए। महत्तम समापवर्तक को हम इंग्लिश में एचसीएफ बोलते हैं, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। यानी कि चार के हम जब गुणनखंड निकालते हैं तो चार दो से डिवाइड होता है, कितनी बार, दो बार होता है, फिर दो से ये कितनी बार, एक बार। इसी प्रकार हम सात को देखते हैं, सात यहाँ पर दिया हुआ तो सात स्वयं से एक अभाज्य संख्या है, तो सात स्वयं से ही कटता है। यानी अब देखते हैं टू इंटू टू और ये सेवन, यानी इस दोनों में कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, तो टू लास्ट में वन लिख सकते हैं, इसमें भी वन। जब दो संख्याएं होती है और जिनके फैक्टर कॉमन नहीं मिलते हैं तो उसका एचसीएफ हमेशा एक ही आता है सदैव। अब हम पांचवा वाला देखते हैं, किसी पूर्णांक एम के लिए सम अपूर्णांक निम्न रूप होगा, यानी कि आपके आपके ऑप्शन दिए हैं उनमें से सम पूर्णांक संख्या कौन सी होगी। तो सम पूर्णांक संख्या में हम देखते हैं यहाँ पर टू एम, पहले वाले में टू एम प्लस थ्री, फिर टू एम प्लस वन और टू एम और ये टू, यानी हम देख सकते हैं सम वाला केवल इसमें सी वाला ऑप्शन दिख रहा है क्योंकि ये पूरा का पूरा दो से डिवाइड हो जाता है। यदि ऐसा होता है इसमें टू एम प्लस फोर तो ये भी सम होता, ऐसा होता टू एम प्लस सिक्स तो ये भी सम होता क्योंकि इसके अंदर से दोनों के अंदर से दो एक कॉमन फैक्टर निकलता है। अब देखते हैं संख्या पाँच, पंद्रह और बीस के लिए एलसीएम और एचसीएफ का अनुपात क्या होगा। तो पहले पाँच, पंद्रह और बीस का हमें एलसीएम निकालना है, तो एलसीएम हमें निकालना आता है, हम कैसे निकालते हैं ये पाँच, पंद्रह और यहाँ पर बीस, तो हम पहले इसको दो से डिवाइड करते हैं, दो से पाँच ऐसा कैसा रह जाएगा, दो से ये कितनी बार कटेगा आपका, दो से ये पाँच ऐसा पंद्रह ऐसा का ऐसा ही और ये तेरह बार, बीस है ये, माफ़ करना, तो बीस कटेगा तो ये कितनी बार कटेगा, दस बार। फिर ये दो से काटेंगे तो कितनी बार, ये पाँच, ये आपका पंद्रह और ये आपका हो जाएगा पाँच, पाँच। अब इसको तीन से डिवाइड करेंगे और फिर पाँच से, पाँच थ्री पंद्रह दूना यहाँ पर आपका एलसीएम आएगा इसका। तो सबसे पहले हमने दो से काटा था इसको, तो दो से ये दस को काटा था हमने, तो ये दो से दस बार, फिर दो से ये, फिर तीन से और ये पाँच से, यहाँ पर पाँच थ्री पंद्रह दून तीस दूना साठ, इसका एलसीएम आया आपका साठ। और एचसीएफ निकालते हैं तो पाँच स्वयं का फैक्टर पाँच ही रहेगा, फिर हम पंद्रह से काटते हैं इसको, और यहाँ पर पंद्रह यानी कि तीन से काट देते हैं इसको, और इसको फिर पाँच से काट देते हैं, और फिर भी इसको यानी इसके अंदर से हमें केवल एक ही महत्तम समापवर्तक, तो ये साठ एलसीएम और एचसीएफ साठ बटा आपका आ जाएगा पाँच। तो यहाँ पर हम काट देंगे इसको, कितनी बार कट जाएगा ये, पाँच से कटेगा तो पाँच एक कम पाँच, और ये हो जाएगा पाँच एक कम पाँच, और आपका हो जाएगा बारह, तो बारह पंजे साठ आपका, बारह पंजे साठ यानी कि आपका आ जाएगा बारह अनुपात एक। तो बारह अनुपात वाला एक वाला ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी। अब अगला देखते हैं, रिक्त स्थान की पूर्ति करते हैं। ये एक फार्मूला है, भाज्य बराबर भाजक गुणित भागफल प्लस यहाँ जाएगा आपका शेषफल, ये इसका आंसर रहेगा। अगला देखते हैं, संख्या आठ, नौ और पच्चीस का एच सी एफ मान ज्ञात कीजिए। एच सी एफ मान अभी हमने निकालना सिखाया आपको, तो एच सी एफ आप निकाल सकते हैं। तो मैं सीधा सीधा इसका आपको आंसर प्रोवाइड कर देता हूँ। इसका एच सी एफ आ जाएगा एक, क्योंकि यहाँ पर देखते हैं आठ भी आठ दो से कट जाता है, फिर ये तीन से और ये पाँच से, तो इनमें कोई भी कॉमन नहीं मिलता, तो ये एक आप निकालना सीख गए। दो धनात्मक, ये आपका यूक्लिड विभाजन थ्योरम का कथन है। तो दो धनात्मक पूर्णांक संख्या ए और बी दिए रहने पर ऐसी अद्वितीय संख्याओं का पी और क्यू विद्यमान हो तो ए बराबर B Q plus R, A मतलब जीरो छोटा है या बराबर है आर से और आर बड़ा है, आर का मान छोटा है बी से, तो ये आपका सत्य रहेगा क्योंकि एक यूक्लिड विभाजन प्रमेय है। एक प्राकृत संख्या का अभाज्य गुणनखंड उसके गुणनखंडों के क्रम में छोड़ते हुए अद्वितीय हल हो सकता है इसका, तो इसका ऑप्शन भी आपका सत्य रहेगा। तो ये दोनों सत्य असत्य आपके सही है। अब देखते हैं एक शब्द में उत्तर को, तो एक शब्द में उत्तर चौरानवे और चार सौ चार का H C F, H C F दोनों का कॉमन फैक्टर, तो हमने अभी आपको एच सी एफ निकालना सिखाया। चौरानवे और चार सौ चार का एच सी एफ आप निकालेंगे तो इसका आपका मैं एक शब्द में उत्तर दे देता हूँ, दो आपका आएगा। यदि आपको तब भी नहीं आता तो आप समझ सकते हैं। अब देखते हैं इसको किसी पूर्णांक संख्या p के लिए टू पी प्लस एक सम होगा या विषम होगा, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा विषम वाला सही रहेगा। तो इसका उत्तर कैसे, क्योंकि यहाँ पर इसका क्रम दिया है two P, two P plus एक, और ये यदि आपको टू पी प्लस थ्री होता तो भी विषम होता। अब सम की बात कर लेते हैं तो ये होता है आपका टू पी प्लस टू, है ना, और एक हो जाता है आपका two P plus four, two P plus six, ये सम हो जाता है। अब आगे देखते हैं पांचवा वाला प्रश्न इसका। पांचवें वाले प्रश्न में निम्नलिखित में से तीन एक सौ पैंतीस और दो सौ पच्चीस के एच सी एफ ज्ञात कीजिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम थ्योरम से। तो मैं यहीं पर आपको समझा देता हूं और जो डिफिकल्ट सवाल है वो आपको कॉपी के माध्यम से भी मैं समझा दूंगा। तो एक समझाने के बाद आप दूसरा यूक्लिड विभाजन वाला करेंगे। तो 135 यानी कि मैं 225 में 135 से डिवाइड कर देता हूं, तो दो सौ पच-, एक सौ पैंतीस तो मैं आपको डिवाइड करके बता देता हूँ। यहाँ पर 135 में यानी कि 225 में यूक्लिड विभाजन कैसी होती है, 135। तो 135 से हम इसको डिवाइड करते हैं तो ये 135 से कम 135 जाता है। 135 यहाँ पर एक माफ करना, ये 135 5 में से 5 गए, ये बचा आपका 0, और यहाँ पर 12 में से आपका 3 गया तो ये आपका 9 बचा। अब 90 बचा तो ये अब इस, इस 135 में हम 90 से भाग देते हैं तो ये आपका 90 कम 90 हो जाता है। यहाँ पर आपका बचता है कितना, 5 ऐसा कैसा है 13, 9 और 4 13 45, और 45 से हम डिवाइड करते हैं इसमें तो ये आपका आ जाता है 90। तो 45 दूना 90, दो बार पूरा का पूरा पड़ जाता है, यानी कि शेषफल यदि इसका क्या बचता है 0। तो यहाँ पर जो लास्ट वाली संख्या 45 आई तो यहाँ 135 और 225 का जो एचसीएफ होगा वो आपका आ जाएगा 45। तो यही आंसर आपका रहेगा। इस प्रकार से आपको सॉल्व करना है। अब अगला देखते हैं इसी का प्रश्न, यानी कि इसमें आपको दिया गया है आठ सौ सड़सठ और 225 का यूक्लिड, यानी कि आठ सौ सड़सठ में आपको होमवर्क के रूप में हम देते हैं ये कि आठ सौ सड़सठ में इसी प्रकार से 225 से हम डिवाइड करते हैं तो भाग लगाएंगे बार बार, शेषफल बचेगा, यानी कि जब तक शेषफल बचता जाए उसमें भाग लगाते जाएंगे। तो इस प्रकार से आपको करना है। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न आपका है कि एक मिठाई विक्रेता के पास 420 काजू की बर्फियाँ है और 130 बादाम की बर्फियाँ है। वहाँ इनकी एक ऐसी ढेरिया बनाना चाहता है कि प्रत्येक ढेरी में बर्फियों की संख्या समान रहे तथा ढेरियों में बर्फियों की परत में न्यूनतम स्थान घेरे। तो इसके लिए आपको ढेरी में कितनी बर्फी लेनी पड़ेगी? तो सिंपल सा सवाल है, यानी कि इसमें भी यूक्लिड विभाजन लगाएंगे तो 420 में मैं चार, ये आपको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ, 420 में मैं कितने का भाग लगा देता हूँ, 32 का। तो पहले हम देखते हैं बयालीस, तो ये बत्तीस से कम बत्तीस एक बार चला जाएगा, दो में से दो घटाएंगे, या चार में से तीन गया बचा एक, फिर यहाँ पर हमने जीरो उतार दिया तो सौ बन गया ये आपका। फिर इसका भाग लगा देते हैं तो कितना बचेगा ये, बत्तीस दून चौंसठ और बत्तीस तिया तीन दूना छः, तीन तिया नौ छियानवे, तो ये आपका आ जाएगा तीन दूना छः, तीन बार चला जाएगा ये, तो तीन दूना छः हो जाएगा आपका, और ये हो जाएगा तीन तिया नौ, बचा कितना आपका चार। अब देखो हमने बताया कि शेषफल बचे तो भाग लग, तो इसमें ये हम बत्तीस का भाग लगा देते हैं, तो चार अठे बत्तीस, तो ये पूरा का पूरा डिवाइड हो जाता है आठ बार। तो अब देखते हैं ये जीरो, यहाँ जीरो बचा शेषफल, यानी कि जितनी बार लास्ट बार कटे, ये चार बार कटा, तो प्रश्न कम से कम प्रत्येक ढेरी में कितनी बर्फी, तो ये प्रत्येक ढेरी में हम चार बर्फी रख सकते हैं। अतः करके आप लिखिए, इस प्रकार से यूक्लिड विभाजन हम कर सकते हैं। अब आठवें प्रश्न को देखते हैं। किसी परेड में 616 सदस्य वाली एक सेना की टुकड़ी में से बत्तीस सदस्य वाले आर्मी के बैंड के पीछे दोनों समूह को समान स्तंभ में रखना है, उनकी अधिकतम संख्या कितनी? ये भी यूक्लिड विभाजन है, तो आप स्वयं मैंने आपको एक बता दिया है सातवां। अब आप 616 में इसी प्रकार से कितने का भाग लगा देना, बत्तीस का, बत्तीस से कम बत्तीस दून चौंसठ ज़्यादा, तो ये आप इस प्रकार से शेषफल में भाग लगाते जाएंगे और जो लास्ट में पूरा का पूरा काट दे और शेषफल नहीं बचे तो वो आपका आंसर आ जाएगा।
अब नौवा वाला देखते हैं, इसी प्रकार आप कर सकते हो इस क्वेश्चन को। नौवा वाला देखते हैं, दर्शाइए कि प्रत्येक धनात्मक सम पूर्णांक दो क्यू के रूप में का हो सकता है और धनात्मक विषम पूर्णांक दो क्यू प्लस एक के रूप का हो सकता है। यानी कि इसमें हम कंडीशन लगाते हैं तो ए एक धनात्मक पूर्णांक संख्या हो जाएगी, ऐसे हम मान लेंगे ए एक धनात्मक पूर्णांक संख्या है और हम जानते हैं ए बराबर बी क्यू प्लस आर. अब इसने कहा दो क्यू के रूप, दो क्यू जो सम धनात्मक पूर्णांक है वो दो क्यू के रूप में हो सकता है, तो यहाँ पर मैं बी का मान दो मान लेता हूँ। इसकी कंडीशन बनती है, आर की जब कंडीशन बनती है वो जीरो और एक बन जाती है। दो केस लगेंगे इसमें, यहाँ हमारे सूत्र मान रखेंगे, बी का मान हम रख देंगे दो और क्यू ऐसा कैसा रह जाएगा और रिमाइंडर आपका क्या हो जाएगा जीरो। तो पहले केस में ये दो क्यू, तो उसने कहा कि दो क्यू के रूप में हो सकता है, सम हो गया। अब विषम की बात करते हैं तो दूसरे केस में दो क्यू प्लस, अब यहाँ पर दो बी ऐसा कैसा रह जाएगा तो बी की जगह पर हम दो रख देंगे और यहाँ पर आपका आर का मान कितना माना हमने, ये दूसरे नंबर पे एक, तो ये दो क्यू प्लस एक के रूप में हो सकता है। इस प्रकार से दो अंक का ये सवाल बन जाएगा। अब इसी प्रकार यहाँ पर आप दसवां क्वेश्चन भी बना सकते हैं, दर्शाइए कि धनात्मक पूर्णांक संख्या एक क्यू प्लस के रूप में। अब यहाँ पर कंडीशन यदि मानते हैं तो बी की, बी का मान हम चार मानेंगे और यहाँ पर आर का मान, क्योंकि हम जानते हैं कि जीरो बराबर है आर से और आर बी से छोटा है, तो आर की कंडीशन हमारी बनती है यहाँ पर जीरो, एक, दो और तीन, क्योंकि चार से कम, तो इसमें आपके चार केस बनेंगे। चार में से आपके जो दो वाला केस आएगा दो, वो हम हटा देंगे क्योंकि उसने विषम वाला पूछा है, तो इसलिए हम लिख देंगे दो और इसका, क्योंकि ये और विषम वाला, तो यहाँ पर दो केस हम लगा देंगे। आगे बढ़ते हैं, 140 का अभाज्य गुणनखंड। तो मैं 140 का आपको अभाज्य गुणनखंड से एलसीएम निकाल के बता देता हूँ। 140 दो से काटेंगे तो 70 बार कट जाएगा, फिर इसको दो से काटेंगे तो ये 35 बार कट जाएगा, फिर इसको पाँच से काट देंगे तो पाँच सत्ते पैंतीस और ये सात से कट जाएगा सात कम सात। तो ये आपका अभाज्य गुणन दो इंटू दो इंटू पाँच इंटू सात ये हुआ। अब यहाँ पर हम ऐसा लिख सकते हैं दो की घात दो और ये पाँच, पाँच ऐसा का ऐसा और ये सात, ये इस प्रकार से इसका 140 का अभाज्य गुणनखंड हो गया। अब यहाँ पर अगला आपको स्वयं करना है बारहवां वाला अभाज्य गुणनखंड, छः और बीस का अभाज्य गुणनखंड विधि से एलसीएम और एचसीएफ। तो एलसीएम और एचसीएफ में पूरे वीडियो में आपको समझाता आया हूँ। इस क्वेश्चन में छः और बीस का एलसीएम निकालना, तो एलसीएम हम ऐसे इकट्ठा निकाल लेंगे और एचसीएफ आप यूक्लिड से निकाल लो या इससे निकाल लो। तो यहाँ पर एचसीएफ यानी छः और इनको अलग अलग लेके निकाल सकते हो, तो ये आप खुद स्वयं करें होमवर्क के रूप में। ये इंपॉर्टेंट सवाल है आपके दो अंक में। अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा बारह, पंद्रह और इक्कीस का, ये भी सेम आपके तीनों ये भी करने हैं आपको, खुद ही आप सॉल्व करें और हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि इतने अंक के हमने इसमें से सॉल्व कर लिए हैं। ये दो दो अंक के प्रश्न आपके हैं। अगला वाला देखते हैं, एच सी एफ आपका तीन सौ छः और आप दोनों दो संख्या दी है, उनका एच सी एफ दिया है आपका नौ और एल सी एम आपको ज्ञात करना है। यानी कि हम जानते हैं सूत्र तीन सौ छः इंटू आपका कितना दिया है छः सौ सत्तावन और आपका कितना यहाँ पर बराबर सूत्र में जानते हैं एलसीएम इंटू एच सी एफ, तो आपका क्या दिया है एच सी एफ, तो नौ गुणित आपको क्या ज्ञात करना है एलसीएम, तो एलसीएम ये नौ कहाँ चला जाएगा तीन सौ छः और छः सौ सत्तावन के बटे में कहाँ क्या आ जाएगा नौ। अब नौ से इसको डिवाइड कर देते हैं तो नौ से कट जाएगा ये आराम से, तो इसको नौ से काट सकते हैं तीन सौ छः को और छः सौ सत्तावन जो बची संख्या उसमें आप मल्टीप्लाई कर लें वो आपका एलसीएम निकल जाएगा। ये आपको खुद को मल्टीप्लाई करना है। अगला देखते हैं चार संख्या चार की घात एन पर विचार कीजिए, एन प्राकृत संख्या की जांच कीजिए कि वहाँ एन का मान जिसके लिए चार की घात एन के शून्य समाप्त होती है। तो ये अब हम टुकड़े करेंगे चार के, जैसे टू इंटू टू ये किया हमने की घात एन, तो दो की घात एन की और फिर इस प्रकार दो की घात एन की, या शून्य पर समाप्त होती है तो हम नहीं। अगला देखते हैं अठारहवां, व्याख्या कीजिए कि सात गुणित ग्यारह तेरह प्लस तेरह और सात गुणित ये एक भाज्य संख्या है, तो हम कह सकते हैं हाँ है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर से हम तेरह को कॉमन निकालेंगे, तेरह कॉमन निकालेंगे तो ये हो जाएगा आपका सात इंटू ग्यारह और ये आपका प्लस का बन जाएगा एक, है ना। तो सच्छंग की बयालीस और जो संख्या में भाग चला जाता है वो भाज्य संख्या कहलाती है। इसी प्रकार इसमें से भी एक कॉमन फैक्टर आपका पाँच आएगा, तो यहाँ इस प्रकार से आप इसको सोल्व कर सकते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से हमने आपको इस वीडियो में पूरे के पूरे अध्याय एक को कवर किया, क्योंकि इसको मैं कॉपी पेन पर भी बता सकता था, लेकिन ये बड़ा आसान सा चैप्टर था जिसमें कि एलसीएम और एचसीएफ और हम छोटी-छोटी क्लासों में भी ये पढ़ के आए। फिर भी यदि आपको इस पीडीएफ में आपको डाउट रहे तो हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। यदि हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ फॉरवर्ड करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि इसी प्रकार के नए वीडियो अगले जल्द अगले वीडियो में मैं जल्द से जल्द आपको अध्याय दो, जो कि आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है परीक्षा की दृष्टि से, उसको मैं कवर करवाने वाला हूं। और इन वीडियो में मैं आपको पूरे के पूरे प्रश्न बैंक को प्रोवाइड कर दूंगा। धन्यवाद साथियों, जय हिंद। अगले वीडियो में जल्द हम आपको मिलेंगे।